बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न दिया जाएगा। उन्हें मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया जाएगा। कर्पूरी ठाकुर की सौवीं जयंती से एक दिन पहले राष्ट्रपति भवन की ओर से यह ऐलान किया गया है। चलिए जानते हैं कौन है कर्पूरी ठाकुर। कर्पूरी ठाकुर दो बार बिहार के मुख्यमंत्री और एक बार उप मुख्यमंत्री रहे। कर्पूरी ठाकुर बिहार के पहले गैर कांग्रेसी मुख्यमंत्री थे। कर्पूरी ठाकुर ने विधायक के रूप में अपनी शुरुआत तब की थी जब उन्होंने उन्नीस सौ बावन का चुनाव जीता और उन्नीस सौ पिचासी में अपने आखिरी विधानसभा चुनाव तक विधायक बने रहे। बिहार के समस्तीपुर में जन्मे कर्पूरी ठाकुर को जननायक के नाम से भी जाना जाता है। उन्होंने पिछड़ी जातियों के हितों की वकालत की थी। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान उन्हें जेल में भी डाला गया था। कर्पूरी ठाकुर ने नवंबर 1978 में बिहार में सरकारी सेवाओं में पिछड़ी जातियों के लिए 26% आरक्षण का रास्ता साफ किया था। उनके ही प्रयासों से 1990 के दशक में अन्य पिछड़ा वर्ग यानी ओबीसी के आरक्षण के लिए मंडल आयोग की सिफारिशें लागू हुई थी। ठाकुर नाई समुदाय से थे और उनके गांव का नाम पिंतोजिया है, जिसे अब कर्पूरी ग्राम के नाम से जाना जाता है। ये एक राजपूत बहुल गांव है जो समस्तीपुर जिले में है। वहीं ठाकुर उन्नीस सौ चौरासी के लोकसभा चुनावों में जब उन्होंने कई गैर कांग्रेसी उम्मीदवारों के साथ समस्तीपुर से चुनाव लड़ा तो उन्हें चुनावी हार का सामना करना पड़ा। ये वो दौर था जब इंदिरा गांधी की हत्या के बाद सहानुभूति लहर चली थी और कई दिग्गज नेता चुनाव हार गए थे। ठाकुर दिसंबर 1970 में पहली बार राज्य के सीएम बने। उनकी सरकार गठबंधन की सरकार थी। ठाकुर ऐसे समय में सीएम बने जब राज्य राजनीतिक अस्थिरता के दौर से गुजर रहा था, इसलिए उनका कार्यकाल जून 1971 तक बमुश्किल छह महीने तक ही चल पाया। बाद में वे जून 1977 में जनता पार्टी के सीएम बने और करीब दो साल तक सत्ता में रहे। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि उनके अपने मुख्य सहयोगी भारतीय जनसंघ बीजेपी के साथ मतभेद रहे और भी कई कारण थे जिसकी वजह से ये सरकार गिर गई थी। ठाकुर जो 26% आरक्षण मॉडल लाए थे उसमें ओबीसी समुदायों को 12% हिस्सेदारी मिली थी। ओबीसी में से आर्थिक रूप से पिछड़े वर्गों को 8% हिस्सेदारी मिली थी, महिलाओं को 3% और ऊंची जातियों में से आर्थिक रूप से पिछड़े वर्गों को भी 3% हिस्सेदारी मिली थी। यानी आज आप जो नरेंद्र मोदी सरकार में आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए 10% का कोटा देख रहे हैं, ये मोदी सरकार द्वारा लागू करने से बहुत पहले की बात है। कुल मिलाकर ठाकुर के जीवन को आप ऐसे समझ सकते हैं कि एक तो जब वे एक स्वतंत्रता सेनानी और कट्टर समाजवादी थे, जिन्होंने जयप्रकाश नारायण, डॉक्टर राम मनोहर लोहिया और रामनंदन मिश्रा के साथ 1942 से 1967 तक काम किया था। फिर वे राज्य के मुख्यमंत्री और सबसे बड़े समाजवादी नेता बने। ये बात 1970 से उन्नीस सौ उनासी की है और उनके बाद के वर्ष 1980 से 1988 जब वे अपनी राजनीतिक पहचान को फिर से स्थापित करने की कोशिश कर रहे थे। ये भी जान लीजिए कि बिहार में सत्ताधारी जेडीयू और आरजेडी लगातार कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न दिए जाने की मांग करती रही है। भारत रत्न देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है जो किसी क्षेत्र में असाधारण और सर्वोच्च सेवा को मान्यता देने के लिए दिया जाता है। यह सम्मान राजनीति, कला, साहित्य, विज्ञान के क्षेत्र में किसी विचारक, वैज्ञानिक, उद्योगपति, लेखक और समाज सेवी को दिया जाता है। दरअसल भारत रत्न देने की शुरुआत 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को उस समय के राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने की थी। सबसे पहले आजाद भारत के पहले गवर्नर जनरल चक्रवर्ती राजगोपालाचारी, पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन और साइंटिस्ट डॉक्टर चंद्रशेखर वेंकट रमन को उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न दिया गया था।